हे गणपती भवानी नंदन चरल तुमारे सीस्ट नवान हिंगे लाज की सुमुर भवानी हर दम मेरी करो सहा रानी अवंती वाई के गाथा आप सभी को रही सुनाई करे बखान बीरता काम माचंडी का ध्यान लगां सोला अगस्त अठारा स्वेक्त से जिनका जन में हुआ पतिलाए मतिप देस जिला सिवनी में मन के हडी एक गाओं कहा धन भाई सिवनी की भूमी जहां भी रंग न जनमी आए बीरों की भूमी है भारते जग में नाम में मर के हिला आए बीरों की भूमी है भारते बीरों की भूमी है भारत जग में नाम में मर के हिला जुझार सहजी पिताया पिके जमीदार जो रहे बताय बच्पन से ही बड़ी साह सी रानी अवंती वाई कहाय बड़ी निदर और फुर्ती ली थी पूजा पाट रही मन भाई तलवार बाजी निशान बाजी बच्पन से अतिप्री के हिला आए प्राराम भेक सिक्छा मन केहडी में पूरी हुई तम्हें बतला राजा बिक्रमा दित सहलो दी रामगड की राजा के हिला इन सिब वाह हुआ रानी का रानी राम में गड़े पहुँची आए धार में पुर्वत्ती के राजा थे विक्रमा दित रही बतला धार में पुर्वत्ती के राजा थे धार में पुर्वत्ती के राजा विक्रमा दित रही नाम बतला रामी खुद ही राज का सासान और संचालन करती जाए नाम अमान सेह और सेर सेह फुत्रों के थे तुम्हें बताए राजा विचिप्त हुए जब देखो आसा रही न कोई दिखाए रामगड़ राजी की जिम्मेदारी रानी के कंधों पर आई समाचार जब अंग्रेजों को मिला रामगड़ का बतला रामगड़ को अंग्रेजों ने तब हड़ लिया है तुम्हें बताए चाल समझ गई है गोरों की तब रानी तो रताई बतलाए राजा विक्रमा दित्ति की म्रत्व इसके बाद जब हुई बताए राजा विक्रमा दित्ति की म्रत्व राजा विक्रमा दित्ति की म्रत्व इसके बाद जब हुई बताए पूट डाल सासन करने की निती गोरों की कहला नागपुर जासी और ससारा अपने राज में लिये मिला जब एह जान लिया रानीन एसे कुछ हो पाए नाया सिपास के रजवाणों संग मिलकर दिया विरोधिकराए सब रजवाणों का सम्मेलन तब रानी ने लिया बुलाए राजा संकर साह को सबने मिलकर चुना प्रमुख बत लाए अप्रचार की जिम्मेदारी राजा संकर साह निभा जित निर्यासत रही वहाँ पर और रजवाणे रही दिखा जित निर्यासत रही वहाँ पर जित निर्यासत रही वहाँ पर उर रजवाणे रही दिखा एक पत्र दो काली चुनिया सब राजा को भिजवाए गोरों से लडने को राजा अपनी से नाली वह सजा या भिर पिहनों काली चुनिया और घर जाकर बेठे जाए अठा रह सो संता बन क्रांती मा को सल तक फेली जाए मा को सल में गुप्त सभाए चुडी वित्रन होता जाए राजा संकर साहिक देखो पुत्र रहे अतिवीर बताए रभूनाथ सहना में था जिन का ना मैं विश्व प्रेशिद्ध कहाए संकर साहर अगुनाथ साहिजब गोरों का विरोध कर जाए संकर साहर अगुनाथ साहिजब संकर साहर अगुनाथ साहिजब गोरों का विरोध कर जाए पिता और पुत्र दोलों को अंगरे जोने दिया उड़ाए अलग अलग तोपों से बाढ़ाए तोप तुरंत देई चलिवाए राजा और जमीदारों ने जम कर दिया विरोध कराए हीरा पुर सुकरी बरगी के चमीदार जो रही बताए बिजराधव गड़ के रजाए सरी उपसाद साथ में आए तब राम गड़ के से नापती एक बल देर लगाई नाए बिचिया थाने पर जढाई कर उस पर कब जा लिया जमाई घुगरी पर अधिकार कर लिया और बित्रों हिदिया करवाई घुगरी पर अधिकार कर लिया घुगरी पर अधिकार कर लिया और बित्रों हिदिया करवाई कई चाले अब अंग्रे जोती गानी दैनका में कराई रानी अवंती नामें है जिन कहाँ वैकाहू से नहीं डराए पूरा महा को सल तब देखाँ रानी ने आजाद करवाई नगर मंदिला में पर अब भी कोरों पाय अधिकार कहाई तीस नवंबर अठारा सो संदाबाने यादिगार तारीक बताँ जिला मंदिला खेरी ग्राम में युद्ध भयंकर हुए बतिला एसा युद्ध हुआ खेरी में दुनिया जिसके गाथा गाए अंगरी जोने देखो यहाँ परे अपनी दीती जले जमाए अंगरी जोने देखो यहाँ परे अंगरी जोने देखो यहाँ परे अपनी दीती जले जमाए धर लरकारा है रानी ने जो सत्रू हो सामेने आए है कोई दिखलाबे मरतूनी उसको दूंगी मारे गिराई उद्ध हुआ जब अंगरे जोने रानी काले बरन हो जाए छपक छपक तलबारे चल रहे हैं सनने सनने आवाज सुनाए बर्ची और भाले भी चल रहे हैं जिनके दसा कही ना जाए जितने बेरी आए जहां से तुरंत वहां को बापस जाए जिन्दा ना छोड़ू दुसमन को उसका धूंगी खोज मिताय आगे को बढ़ चली अबनती धरचंडी अब तार बताय आगे को बढ़ चली अबनती आगे को बढ़ चली अबनती धरचंडी अब तार बताय जापर लसकर अंग्रे जोका दाखिल हुई अबनती जहाए कोन सूर माहे भोचों में जो रानी के सामेन आए कठन समस्या वहां पर बन गई रानी भारी पढ़ती जहाँ जो कोई रहा है रण खेताओं में अपनी दई है जान गबाई जो भागा है रण भूमी से अपनी ले गया जान बचाँ रानी रानी ने ललकारा बेरी सुन लो ध्यान लगाई आज न दुसमन कोई बचेगा चाहे जान रहे या जाए रानी बोली जमीदारों से सुन लो सब जन ध्यान लगाई रानी बोली जमीदारों से रानी बोली जमीदारों से सुन लो सब जन ध्यान लगाई जो कोई मर जारन खेतों मैं उसके जिता देओ जलवा जो कोई भागे रण भूनी से उसको जिन्दा छोड़ू ना जब यह सुना जमीदारान फिर कोछ तेरे लगाई नाए मिलकर साथ दिया रानी का अब आंगे की बात सुनाए कट कट सी से गरे दो समन के धरती खून से लाले दिखाए निरभाय होकर लड़े अवनती दोई होत तलवार चलाए देख भीरता तब रानी की कई अंग्रेज सना का खाय आज पडारानी से पाला उंगली दातो तले दबाय आज पडारानी से पाला आज पडारानी से पाला उंगली दातो तले दबाय मार मार कर अब दुस मन को देखो दैहे गदर मचाय गोरी भागी तब मंडला से रानी पहुच रामगल जाय सन अठारा सो अंठावन को पंद्रा जनबरी हाली वकाय अंग्रेजो ने देखो हमला किया रामगल पर बत लाय रानी की छोटी थी से नहा मंगर हार मानी है नहाय दटकर गोरों का मुकाबल रानी की से ना कर जाय रामगड किलिस चल कर रानी देवे हार गड़ तक पहुच जाय अंग्रेजो ने पता लगा कर पीछा उनका किया बता आए अंग्रेजो ने पता लगा करे अंग्रेजो ने पता लगा कर पीछा उनका दिया बता आए रानी आवांती ने साय पुर में अपना मोरचा लिया लगाए पूजन अरचन की मंदिर में और मेदान में पहुची जाए अंतिम छड़ तक योद्धे किया हैं दई है मारा मारे मचा जब एह जान लिया रानी ने अब सकत रूहा भी हो जाए जब तक सास रहे इस तन में हात नहीं दोसमन के आँ लड़ते लड़ते थिर रानी ने अपनी लई तलवार उठाए बार किया अपनी छाती परें प्राणे पखे रूदिये उणा जब लो नीर रहे गंगा में तब तक नामे अमर किहला जब लो नीर रहे गंगा में जब लो नीर रहे गंगा में तब तक नामें अमर किहलाए वी से मार्च आटारा सौँचा बान रानी हुई बल दान बताँ जब तक सास रही रानी की चोटा साई के गाओं कहाँ रानी यहाँ बलिदाने हुई थी बलिदाने इस्थल कहते जाए प्रतिवर्स बलिदाने दिवस पर यहाँ आयो जन होते जाए रामगढ मेरानी की समाधी प्रानी की रही आति दिलो आये वंती भाई का नामे अमार है अपना गई है भर जे निभाई बर्गी बांद आवेंत कवाई के नामे से फिरसित बताई संजो बगेले निगादे आयाला